नमस्कार मित्रों, आज हम आपके लिए लेके आए हैं बाबा हेल्थ में कुछ नया कुछ बेहतर, जिससे आपके और आपके परिवार का कल्याण हो। आज हम आपको जो मंत्र दिखा रहे हैं यह मंत्र पूरा नहीं है, मंत्र बहुत बड़ा है। इस मंत्र से आप बड़े से बड़े जो है विद्या, जो तांत्रिक विद्याएं हैं, जो मरघट की विद्याएं हैं, नज़र टोना, भूत प्रेत, जिन शैतान, सारे समस्याओं का निवारण इस मंत्र से हो जाता है। यह ब्रह्मा जी इसमें स्वयं विराजमान होते हैं, जो विधि के विधाता हैं। इसमें शत्रु जो है, शत्रु को भी इसमें मारा जाता है, शत्रु का भी शमन होता है। इस मंत्र से आप बहुत सारे प्रयोग कर सकते हैं। बहु यह मंत्र आप अगर पूरा मंत्र अच्छी तरह से आप लिख के और इसको अगर याद कर लेते हैं तो समझ लीजिए कि आप ब्रह्मास्त्र चलाना सीख गए हैं, ब्रह्मास्त्र जो है करना सीख गए हैं। यह ब्रह्मा जी का janjira mantra है, हम आप तक पहुंचा रहे हैं क्योंकि आप जगत का कल्याण करने रहे करने में और जो है भलाई करने में आप सहयोग कर रहे हैं, जिससे जो भूत प्रेत जिन शैतान हैं, जो लोगों को परेशान कर रहे हैं, जो सता रहे हैं, आप उनका निवारण कर रहे हैं। तो हम आपके लिए साबर मंत्रों से कुछ अच्छे मंत्र लेके आते हैं, जिससे आपके और आपके परिवार के कल्याण में उपयोगी हो और सहायक हो। तो मंत्र बहुत ही तीव्र है और अचूक मंत्र है। यह मंत्र जो डिस्प्ले पे दिए हैं यह पूरा मंत्र नहीं है। पूरा मंत्र आपको पूरे डिस्प्ले पे थोड़ा थोड़ा करके मिलेगा, क्योंकि इस पे पूरा मंत्र दिखा नहीं पा रहे थे, क्योंकि स्क्रीन छोटा होने के कारण आपको पूरा मंत्र हम नहीं एक साथ दिखा पा रहे हैं, इसलिए थोड़ा थोड़ा करके मंत्र हम आपको दिखाएंगे। इसके आगे का मंत्र दिखाएंगे, फिर इसके आगे का दिखाएंगे। तो आप इस मंत्र को जो है सिद्ध करके आप इससे कुछ भी उलट पलट कर सकते हैं, कुछ भी बंदिश लगा सकते हैं। शत्रु अगर आपका है तो इसमें आपने देखा होगा यहाँ शत्रु का नाम भी जो,
हमारे बाबा हेल्थ चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर करना ना भूले।
इससे आप जो है जगत कल्याण कर सकते हैं। तो आगे का इस पे ये समझ लीजिए कि कोई भी ब्रह्म राक्षस क्यों ना हो, इस मंत्र से वह भी बध जाता है। इस मंत्र से मोहिनी भी चली जाती है, मोहिनी किया जाता है। और इस मंत्र से जो है देवी देवता कोई भी हो, इसमें बंगलामुखी मंत्र भी इसमें सम्मुख मिलाया हुआ मंत्र है। यह Sabar Mantra है। इसमें इतनी Shakti है कि ब्रह्मा जो संसार के जन्मदाता माने जाते हैं, जन्म में लिखनी करने वाले माने जाते हैं। तो ब्रह्मा के द्वारा जो है निर्मित यह जो है Sabar Mantra, जो janjira Mantra हम आपको दे रहे हैं, तो इसका प्रयोग करके आप अपने जीवन में और अपने परिवार के जीवन में खुशहाली लाएं। और हम हमेशा आपको कुछ नया हमेशा लेके आते रहते हैं, जिससे आपके परिवार का कल्याण हो और लोगों की भलाई कर सकें आप मंत्र सिद्ध करके। तो हमेशा जो है अच्छे कार्यों में करें और किसी का अनहित ना करें, क्योंकि ईश्वर जो है वो सबको देखता है। आप गंदे अगर काम करेंगे तो आपको लास्ट में आप तांत्रिक बन जाते हैं, लेकिन बाद में बहुत कड़ी सज़ा ईश्वर देता है। इसलिए अच्छे कर्म करें और उसका अच्छे से जो है सांसारिक जो है लाभ उठाएं। जय महाकाली, जय माता दी। भगवान भोलेनाथ सदा आप पर कृपा करें। यही मनोरथ के साथ हम हमेशा आपकी सेवा में कुछ नया कुछ बेहतर लेके आते रहते हैं। नमस्कार दोस्तों।